हलो सशी काल जी सार्यानों तो अड़ सार्यादा वेलकम मेरी यूट्यूब चैनल जस्स्टाइल्स दे सो आज मैं तो हाननों दस्तूंगे कि तुसी स्किन वाइटनिंग लेट माटर नाल कार बैठे कि में फेशल कर साकते हो फेशल करन नाल अपनी स्किन गोरी अते चमकदार बांदिया तो अपनों मन्त वीच टू टाइम्स फेशल जरूर करवाना चाहिदाया अगर तुसी पालर जाके फेशल नहीं करवाना चाहिदे तो तुसी बिल्कुल नैचरल एल्ग्रीडियंट्स नाल कार बैठे ही अपनी स्किन नू ब्राइटन अड़ वाइटन कार साकते हो सो फ्रेंड्स टमाटर बारे पहला मैं तो नू दास्तमा कि टमाटर वीच बोहत मात्रा वीच विटामिन सी हुन दाया सो एनू अपा फेश ते स्किन वाइटनिंग ले यूज कर साकते हैं तो एक नैचरल ब्लीचिंग एजेंट दा काम वी कर दाया टमाटर नाल अपनी स्किन ते pigmentation, dullness, darkness ते dark spots कट देने सो चलो स्टार्ट करिए सो फर्स्ट स्टेप है अपना क्लिंजिंग क्लिंजर बना ओनले सब तो पहला एक चम्मच टमाटर दरास लवो ते एक चम्मच रॉ मिल्क यानि के कच्चा दुद्ध लवो इनननों मिला लवो ते cotton दी हैल्प नल अपने फेस नों क्लीन कर लेनाया ते फिर एदित उसी एक यां दो मिल्ट तक मसाज करनीया ते इस तो बाद फेस क्लीन कर लेनाया कर दो मिल्क सो अपना नेक्स स्टेप है स्क्राबिंग स्क्राब बना ओन लई एक बावल वीच एक चम्मच बेसन ते एक चम्मच चीनी लेके एनननों मिला लेनाया बेसन एक नेच्चुरल एक्सफॉलियेटर है जो की अपनी स्किन दे डेड स्किन सेल्स नों रिमूव कर दाया सेम ओदा ही शुगर वी एक नेच्चुरल एक्सफॉलियेटर है एहे अपने एजिंग प्रिसेस नों स्लो डाउन कर दाया सो हाफ्ट माटर लेना ते बेसन ते चीननी दे मिक्सचर विच टिप करके अपने फेस ते एदी मसाज करनीया एदे नाल अपनी स्किन सौफ्ट सपल ते गलोई बाण जान दिया 10 मिन तक एदी स्क्रब करन तो बाच फेस नो नौर्मल पाणी न साफ कर लेना या सो नेक्स स्टेप है फेस पैक पैक बना ओल ले पहला टमाटर दा पेस्ट बना लो ते ओदे वीच एक चमच देहीं एक चमच शेहद ते दो चमच बेसन लेके मिला लेना है ते एक स्मूथ पैस्ट बना लो ते ओपने फेस ते लगा लो एही फेशल करके तो हाड़ी डेड स्कीन जरूर हट जाएगी और फेस बिलकुल क्लीन ते गलोई बाण जाएगा तुसी इस फेशल नो जरूर ट्राई करेओ तो इस मिक्सचर नो अपने फेस ते तुसी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनिट्स तक अपने लगा के रखना है ते उस्तो बाच इनो वाश कर लेगा है सो मन्त दे विच दो वार तुसी इस फेशल नो कर सक देओ सो एह सेगी आज दी वीडियो प्लीज एनो लाइक और शेर जरूर कर देओ ते मेरे चानल नो सस्क्राइब जरूर कर देओ सो मिल देया नेक्स्ट वीडियो विच थाओए जरूर को